बिहार के स्वास्थ्य विभाग यानी सरकारी अस्पतालों से तो आप सभी भली भांति वाकिफ होंगे ही। आए दिन हमें सुनने को मिलता है कि डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से मरीजों की जान गई। और अगर बात हम सरकारी अस्पतालों की करें जैसे डीएमसीएच, पीएमसीएच आदि, तो वहां पर न जाने ऐसे कितने मामले सामने आए हैं जिसमें डॉक्टरों की लापरवाही साफ नजर आई है। कहने के लिए अस्पतालों में स्वास्थ्य को लेकर साफ सफाई बेहद जरूरी माना जाता है, किंतु डीएमसीएच अस्पताल में आपको गंदगी के साथ साथ सुअर घूमते हुए भी नजर आएंगे। और मरीजों की देखभाल की बात तो हम क्या ही करें, इसी से समझ लीजिए कि बिहार का स्वास्थ्य विभाग कैसा है। खैर, पूरी खबर पर चर्चा करने से पहले नमस्कार, मैं हूं अपराजिता और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। जीएमसीएच अस्पताल में डॉक्टर के गायब रहने की वजह से एक मरीज ने तड़प तड़प कर जान दे दी और उसके बाद अस्पताल में काफी बवाल मचा हुआ है। और मरे हुए व्यक्ति के परिजन ने कहा कि अस्पताल में ही आत्मदाह करेंगे और जिसके जिम्मेदार वहां के अधीक्षक और डीएम होंगे। यह पूरी खबर है बिहार के बेतिया जिले की, जहां गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल यानी जीएमसीएच में डॉक्टरों के गायब रहने के कारण एक महिला की इलाज के अभाव में जान चली गई और उस महिला ने स्ट्रेचर पर ही तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। मिली जानकारी के मुताबिक मॉर्निंग शिफ्ट में अस्पताल में ड्यूटी पर एक भी डॉक्टर नहीं थे, जिसके कारण पुर्जे के साथ महिला पति चक्कर लगाते रह गए। महिला की मौत के बाद परिजन पूरी तरह से भड़क गए हैं और अस्पताल में प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। मृतक शुभावती देवी के पति विजय कुमार यादव ने कहा कि मेरी पत्नी के इलाज के अभाव में मौत हो गई है, मैं अस्पताल में ही आत्मदाह करूंगा और इसके लिए अस्पताल के अधीक्षक और डीएम जिम्मेदार होंगे। इस पूरी घटना के बाद अस्पताल में हजारों की संख्या में स्थानीय लोग पहुंच चुके हैं और बवाल मचा रहे हैं। सुभावती देवी के सीने में सुबह सुबह दर्द होने लगा तो विजय कुमार यानी उनके पति उनको लेकर चुनपटिया पीएचसी ले गए। वहां डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए उन्हें जीएमसीएच में रेफर कर दिया। डॉक्टर की इमरजेंसी वार्ड में शुभावती को भर्ती कराया गया, जिसके बाद विजय पुर्जे के साथ कभी इधर तो कभी उधर डॉक्टरों की आस में चक्कर काटते रह गए, लेकिन उस वक्त ड्यूटी पर एक भी डॉक्टर नहीं मिले। इधर शुभावती ने स्ट्रेचर पर ही दम तोड़ दिया। इसके बाद से ही अस्पताल प्रबंधन की लाचार व्यवस्था पर बवाल मचा हुआ है। सुभावती के मौत के बाद परिजन और स्थानीय लोग आक्रोशित होकर बवाल मचाने लगे हैं। हजारों की संख्या में लोग फिलहाल अस्पताल में हंगामा मचा रहे हैं। पुत्र अविनाश और काजल कुमारी ने बताया कि सुबह के साढ़े सात बजे हम लोग मम्मी को लेकर यहाँ आए थे। सुबह में कोई भी डॉक्टर नहीं थे। यह कोई नई बात नहीं है, आए दिन हमें सुनने को मिल ही जाता है कि अस्पताल की लाचार व्यवस्था और डॉक्टर के अभाव में मरीज की रोज जान जाती है, लेकिन अस्पताल प्रबंधन को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पत्नी की मौत से विजय कुमार काफी सदमे में है। उनकी आंखों के सामने उनकी पत्नी सुभावती ने दम तोड़ दिया और वह कुछ नहीं कर सके, इसलिए वह आत्मदाह पर उतारू है। उन्होंने कहा यही आत्मदाह करेंगे और इसके लिए अधीक्षक से लेकर डीएम जिम्मेदार होंगे।
बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे जी आए दिन मंच सभा वगैरह में जा जाकर यह कहते और सुनते हुए पाए गए हैं कि इस अस्पताल को बड़ा बनाएंगे और यहाँ वहाँ न जाने कहाँ कहाँ अस्पताल बनाएंगे। पर क्या फायदा ऐसे अस्पतालों का जब वहाँ डॉक्टर ही मौजूद नहीं है और मरीजों की आए दिन इलाज के अभाव में जान जाती रहती है। आज की खबर में फिलहाल इतना ही। ऐसी और भी अन्य खबरों को देखने के लिए जुड़े रहे Janta Junction के साथ। अगर आप हमारा वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर करें और यदि Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आप स्क्रीन पर दिख रही जानकारी के माध्यम से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। धन्यवाद।